नमस्कार दोस्तों, हाजिर हूँ फिर painting के काम की चौथी वीडियो लेकर के। पहले के तीन वीडियो दोस्तों, जिसमें मैंने बिल्कुल नए सिरे से आपको बताया कि किस तरह से हमें नए घर में painting का काम स्टार्ट करना है। तीनों वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या आप हमारी वीडियो की प्लेलिस्ट में जा कर के painting वाले सेक्शन में जाके painting से जुड़ी सारी वीडियोस देख सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करने वाले दोस्तों कि चौथा स्टेप क्या होने वाला है painting का। इससे पहले मैंने जो वीडियो डाली उसमें मैंने आपको बताया बिल्कुल नए सिरे से। पहले हमने दीवारों पर रगड़ाई किया सौ नंबर रेगमाल से, उसके बाद हमने दोस्तों किया primer, ऑयल बेस primer किया हमने, वाटर बेस नहीं किया। उसके बाद हमने चौक मिट्टी के अंदर एनेमल Paint मिक्स कर करके बिरला पुट्टी की बजाय हमने चौक मिट्टी की जो पुट्टी है उसका इस्तेमाल किया। अब दोस्तों हम जो करने वाले हैं, अब हम करेंगे 220 नंबर रेगमाल का इस्तेमाल, जो कि वाटरप्रूफ है। इससे हम इसका पूरा रगड़ाई करेंगे अच्छे से, और उसके बाद इस पर दोस्तों हम करने वाले हैं दोबारा से primer. और कैसे किस चीज़ का ध्यान रखना है primer करते हुए दूसरी बारी, पहली बारी हमने जब दीवार कोरी थी उस पर रेगमाल लगा करके लगाया था, उसके बाद पुट्टी करने के बाद अब हम फिर इसके ऊपर primer लगाएंगे। तो उसमें हमें क्या ध्यान रखना है सारा इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो अब हम कर रहे हैं दोस्तों 220 नंबर से रेगमाल, जो कि हमारा वाटरप्रूफ है, उससे पूरा अच्छे से इसकी रगड़ाई कर लेंगे। और जैसे हम 220 रेगमाल से इसकी रगड़ाई करेंगे तो ये काफ़ी चिकना इसका सरफेस हो जाएगा। आप ये किसी भी कंपनी का रेगमाल ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आता है वाटरप्रूफ, और पूरा कॉर्नर टू कॉर्नर दोस्तों हम एज टू एज इसको अच्छे से रगड़ाई कर लेंगे। इससे पहले जो दोस्तों हमने primer लगाया था उसमें हमने 50 परसेंट एनेमल Paint मिक्स किया था, और ये एशियन Paint का हमारा है, ये भी वही है 220 नंबर का, तो कंपनी आप कोई भी ले सकते हैं। तो पहले आज जो हमने कोटिंग करा था primer का, उसमें हमने 50 परसेंट मिलाया था ये आपका एनेमल Paint. और अब जो हम इस पर करने वाले हैं दोस्तों 220 नंबर रेगमाल लगा करके उसके बाद जो primer की कोटिंग करेंगे उसमें हम मिक्स करेंगे दोस्तों 40 परसेंट primer और 60 परसेंट के करीब हम एनेमल Paint का मिक्स करने वाले हैं। एनेमल Paint मिक्स करने से दोस्तों जो दीवारों पे मजबूती अच्छी बन जाती है, पकड़ अच्छी बन जाती है, आपका Paint सालों साल चलेगा, कभी भी ख़राब भी नहीं होगा। तो हम बिरला पुट्टी का इस्तेमाल इसलिए नहीं करते, वो निकल जाती है। और जो चाक मिट्टी में एनेमल Paint मिला करके हम करते हैं दोस्तों, वो निकलती नहीं है, उसकी जो फिनिशिंग है वो भी अच्छी आती है और दीवार के साथ जो पकड़ है वो भी अच्छी बन जाती है। इसलिए आप भी बिरला पुट्टी को अवॉइड किए कीजिए अंदर घर के अंदर की तरफ। आउटडोर में आप लगा सकते हैं, आउटडोर में भी आप वाटरप्रूफ वाली पुट्टी लगाएं, नॉर्मल पुट्टी का इस्तेमाल ना करें। तो ये देखिए पूरा बिल्कुल चिकना सरफेस हो गया है। इस तरह से वीडियो में तो आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन अगर आप बिल्कुल न्यू कार लेंगे और उस पर अगर आप हाथ रगड़ते हैं तो वैसी ही कुछ फिनिशिंग इसकी आती है जो हम चौक मिट्टी एनेमल Paint में मिक्स करके करते हैं। तो इस तरह से आपकी जो painting की फिनिशिंग है और जो चमक है वो काफ़ी अच्छी आएगी, काफ़ी सालों साल आपका Paint चल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ये चौथा स्टेप है।
पहले के तीनों स्टेप की वीडियो मैंने डाली हुई, आप जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए पूरा हमारा पुट्टी हो रखी है, इसमें हमने 220 नंबर वाटरप्रूफ रेगमाल का रगड़ाई भी कर दिया है। अब हम कर रहे हैं दोस्तों इस पर primer की कोटिंग की तैयारी। तो primer कैसे बनाते हैं, कैसे कोटिंग करनी है, चलिए चलिए मैं आपको बताता हूँ। और ये दोस्तों चौथा स्टेप है और पांचवा स्टेप जो होगा, इसके बाद हम डायरेक्ट इस पर कोटिंग डालेंगे। जो भी आपको जिस भी कंपनी का Paint लेना है वो आप डायरेक्ट इस पर लगा सकते हैं। तो ये देख पा रहे हैं आप, ये हमारे पास primer है और इसके अंदर हम मिक्स करने वाले हैं ये एनेमल Paint. तो ये हम रखेंगे सिक्सटी परसेंट और primer रखेंगे फोर्टी परसेंट और इस तरह से कुछ हमने इसका घोल बना लिया है। अब ये दोस्तों हम पहले ब्रश की मदद से, उसके बाद जीरो रोलर की मदद से इसको अप्लाई करेंगे। रोलर का इस्तेमाल ज़रूर करना है। रोलर के इस्तेमाल से दोस्तों जो है अच्छे से कोटिंग हो जाती है और उसके अंदर किसी तरह के पैच वगैरह यानी कि धब्बे वगैरह ब्रश के जो आते हैं वो नहीं आते हैं। इक्वल आपकी जो कोटिंग हो जाएगी, चाहे आप painting करें चाहे आप primer करें। तो painting की कोटिंग करने से पहले दोस्तों लास्ट जो स्टेप है वो है ये, आपको दोबारा से primer करना है और primer आपको ऑयल बेस करना है। ऑयल बेस primer करके ऑयल बेस पट्टी जो हम करते हैं दोस्तों, तो वो सूखने में तकरीबन हमारा एक दिन लगता है, क्योंकि उसके अंदर हमारा एनामल Paint मिक्स होता है। तो आप जब भी primer वगैरह मारें तो उसके नेक्स्ट डे के ऊपर जो भी काम करना वो करें, तुरंत ना करें दोस्तों, ऐसे में पपड़ी आ सकती है क्योंकि एनामल Paint सूखने में टाइम लेता है। तो painting से पहले, painting का कोई भी कोटिंग करने से पहले दोस्तों लास्ट जो स्टेप है वो है ये, दोबारा से हम कोटिंग करेंगे primer की। ऐसा करने से बेस अच्छा बन जाता है, आपका कभी भी Paint ख़राब नहीं होगा, सालों साल चलेगा। तो ये हमने तैयार कर लिया है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ दो एरिया हमारे, जिसमें एक में हमने देखिए ये primer कर रखा है, ये रेडी है, बस इसमें हमें कोटिंग करना है। और कोटिंग करेंगे तो हम 320 नंबर रेगमाल का इस्तेमाल करेंगे वाटरप्रूफ, तो उससे और भी ज़्यादा चिकनाई आ जाएगी। तो ये दो सरफेस देख रहे हैं, जो वाइट वाला है ये हमारा primer होके तैयार है। इसमें सिर्फ हमें Paint उठा करके Paint की कोटिंग करनी, जो भी कलर जिस भी कंपनी का हम इस्तेमाल करना चाहें। ये हमारा बिल्कुल बेस तैयार है। और जो दूसरी तरफ है दोस्तों, उसमें अभी हमारा primer लगना बाकी है। जैसे ये अंदर का एरिया आप देख पाएंगे, तो इस तरह से ये हम अभी primer लगाएंगे। और इस तरफ से हम आपको दिखा दूँ, दोनों के दोनों ये वाइट है, ये primer बन के हमारा कंप्लीट हो चुका है। और साइड वाला आप देखेंगे उसमें अभी हमारी पुट्टी हुई है, इसमें पुट्टी हुई है और इसमें हमने 220 रेगमाल का इस्तेमाल भी कर लिया है। अब हम इस पर भी primer लगाने वाले हैं। अलग अलग एरिया दोस्तों, साइड थोड़ा बड़ा है और ये हम पहले ही साथ साथ काम कर लेते हैं, बेस बना के तैयार रख लेते हैं पेंटर, ताकि बाद में हमारा टाइम भी बचेगा और पेंटर का जो है वो भी ज़्यादा दिक्कत उसको नहीं आएगी, अचानक से उस पर काम का प्रेशर नहीं आएगा। बड़ी साइटों पर ऐसे किया जाता है दोस्तों, जहाँ जहाँ हमारा पीओपी वाला ख़त्म करते जाएगा वहाँ हम टाइल पत्थर लगाते जाएंगे और पीछे से पेंटर अपना बेस बनाते हुए चलेगा। अब हम देखिए इस तरह से primer की कोटिंग करेंगे। बीच में आप देख रहे हैं ये जो एरिया है ये पीओपी है, अभी इस पर कुछ नहीं हुआ है ये अभी, क्योंकि इसके साथ हमारा यहाँ पे पीओपी होना बाकी, इसलिए हमने छोड़ दिया है। और नीचे जहाँ जहाँ एरिया हमें मिलता जा रहा है उसको हम कंप्लीट करते हुए जा रहे हैं। इस तरह से रोलर की इस्तेमाल आप ज़रूर करेंगे, खाली ब्रश का इस्तेमाल ना करें। ये मोल्डिंग वगैरह दीवार वगैरह पे देखिए हम primer की कोटिंग कर रहे हैं। इस तरह से आपको भी करना है।
ऐसा करने से दोस्तों आपका जो painting है उसकी लाइफ बढ़ेगी, आपकी जो फिनिशिंग वो भी अच्छी आएगी। ऊपर से हमने पूरा का पूरा ये कंप्लीट कर लिया है जो आप देख रहे हैं, इस पर सिर्फ कोटिंग करनी बाकी है। और ये हमारा पीओपी अभी कोरा है, इस पर अभी कुछ नहीं हुआ है क्योंकि इसके साथ हमें और भी थोड़ा काम करना है, इसलिए इसको अभी होल्ड कर दिया है। बाकी हमने जहाँ जहाँ जगह मिल जाएगी दोस्तों हम उसको करते हुए चलेंगे। पहले आप ब्रश की मदद से इसको पुताई करें, उसके बाद आप रोलर इस पर चलाएँ, बिना रोलर के ना करें। रोलर से काफ़ी अच्छी स्मूथ फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से कुछ आपको नज़र आएगा। और इसको सूखने के लिए आपको कम से कम चौबीस घंटे का टाइम देना है क्योंकि इसके अंदर एनामल Paint मिक्स है। ये हमने कोटिंग वगैरह करके, पुट्टी की कोटिंग करके और इस पर 220 नंबर रेगमाल लगा दिया। काफ़ी चिकना इसका सरफेस हो गया है। और ये जो अनेमल वाली पुट्टी होती है जो चाक मिट्टी में हम मिला के करते हैं दोस्तों, इसका कारण ये है कि ये काफ़ी मजबूत होती है, बिरला पुट्टी से बहुत मजबूत होती है, कभी पपड़ी नहीं देगी ये। इसलिए आपको हमेशा चाक मिट्टी के अंदर एनामल Paint मिक्स करके ही ये पुट्टी का इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से आप देखेंगे जहाँ कॉर्नर वगैरह है, कुछ मोल्डिंग वगैरह है, तो वहाँ रोलर अगर नहीं चल पाएगा तो वहाँ पे हम ब्रश की मदद से करेंगे। बाकी जगह ब्रश लगा करके उसके बाद हम रोलर का इस्तेमाल करेंगे, जीरो रोलर का। जीरो रोलर की दोस्तों फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है, इसलिए हम जीरो रोलर का इस्तेमाल करते हैं। और आप कोशिश करें कि रोलर वगैरह, ब्रश वगैरह भी आप कंपनी का इस्तेमाल करें, चाहे एशियन का ले लें, बर्जर का ले लें, कोई भी कंपनी आपको मिले, उनका जो फिनिशिंग है वो क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है, तो फिनिशिंग भी उससे काफ़ी अच्छी आएगी। इस तरह से हम पूरा बेस बना के तैयार कर लेते हैं। और दोस्तों साइड पे क्योंकि पेंटरों के अलावा भी बहुत से लोग काम कर रहे हैं, तो ऐसे में थोड़ा बहुत कॉर्नर वगैरह डैमेज हो जाते हैं। तो जो माइनर हैं जो आपको नज़र ना आए, जैसे ये देखिए थोड़ा बहुत जो है, ये हम painting के टाइम इसके और रिपेयर करेंगे। चाक मिट्टी के अंदर जो भी Paint हम करेंगे, जो भी कलर करेंगे, वो कलर मिक्स करके इसको रिपेयर करेंगे। तो ये जो माइनर्स हैं ये अभी कुछ हम जब primer करते हैं तब निकल के आते हैं, पुट्टी करते हैं तब निकल के आते हैं। और जब हम Paint की कोटिंग करेंगे तो उसमें हमें माइनर से माइनर जो भी दीवारों में छत में हमारे को डैमेज होगा वो सब नज़र आएगा। तो वो हम दोस्तों उसी टाइम मरम्मत बना करके उसको रिपेयर करेंगे। और जो भी हम Paint कर रहे हैं, जिस भी कलर का कर रहे हैं, वही कलर हम उसमें मिक्स करके करेंगे ताकि हमारा जो है पैच नज़र ना आए। तो इस तरह से देखिए पूरा हमारा primer हो गया है और आप इसकी चमक देख सकते हैं क्योंकि इसके अंदर हमारा एनामल Paint है। तो इसको आपको एक दिन सूखने देना, उसके बाद इसके ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये हमारा फाइनल है बेस। दोस्तों painting के काम में अगर आपका बेस ही अगर अच्छा नहीं होगा तो ये समझ लीजिए आप किसी भी कंपनी का अगर Paint लगा लेंगे तो वो अच्छे से नहीं होगा, वो कुछ दिनों बाद में पपड़ी फट जाएगी, निकलने लग जाएगा। तो इसलिए हमेशा painting में आपको बेस पे खास ध्यान देना है। बेस अगर आपका मजबूत बन गया तो आपका painting आप किसी भी कंपनी का कुछ भी लगाएंगे तो दोस्तों काफ़ी सालों तक चलेगा और उसकी फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो दोस्तों ये था painting के काम का चौथा वीडियो, जिसमें मैंने आपको बताया कि आपको दोबारा से Paint दीवारों पे और छत पे किस तरह से primer इस्तेमाल करना है और किस रेशियो में करना है। और इससे पहले के वीडियोज़ मैंने डाले हुए हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको सिविल और इंटीरियर से जुड़े नए नए वीडियोज़ मिलते रहेंगे। अगर आपके मन में कोई सवाल आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। जल्द मिलूंगा दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।